प्यारे दर्शकों, आज हम हरियाणा सामान्य ज्ञान के कुछ प्रश्नों को हल करेंगे। यह प्रश्नों के हल हम व्याख्या सहित करेंगे और हरियाणा के जितने भी चैनल वगैरह पे जो वीडियो वगैरह डाले हुए हैं उनमें कहीं भी आपको व्याख्या नहीं मिलती, और जब व्याख्या नहीं मिलती तो आपको प्रश्न याद भी नहीं रहते। और जब तक आप किसी चीज़ के बारे में अपना कंसेप्ट क्लियर नहीं करोगे तो तब तक वो आपका क्वेश्चन याद नहीं रहेगा। तो ये जो क्वेश्चन है ये कंसेप्ट के साथ हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, हरियाणा रोडवेज में कुल कितने depot हैं? तो 24 depot हैं। कितने depot हैं? 24 depot हैं। तो ये डाटा हमने कहाँ लिए, कहाँ से लिया है? ये हमने हरियाणा रोडवेज की साइड से लिया है। कहाँ से लिया है? हरियाणा रोडवेज की साइड से लिया है। तो ये आप इसके अंदर से इन डिपों को देख सकते हो। अम्बाला है, चंडीगढ़ है, करनाल है, जींद है, कैथल है, सोनीपत है, यमुनानगर है, दिल्ली है, कुरुक्षेत्र है, पानीपत है, गुड़गांव है, और कुल मिला के ये 24 है। कितने हैं? सभी ज़िलों में एक एक है, और उसके अलावा एक हमारा एक हमारा चंडीगढ़ के अंदर है और एक दिल्ली के अंदर depot है। तो कुल मिला के 24 हो गए हैं। फिर उसके बाद में sub depot. sub depot कितने हैं हरियाणा के अंदर? तो हरियाणा में जो sub depot हैं वो हैं तेरह। ये भी पूछा जा सकता है कई बार, sub depot कितने हैं? तो sub depot कितने हैं? तेरह हैं। नारायणगढ़ है, कालका है, पंचकुला है, नरवाना है, सफीदों है, गोहाना, पेहोवा, हांसी, तोशाम, डबवाली, टोहाना, बहादुरगढ़ और लोहारू। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि हरियाणा का कौन सा जो बस depot है वो सबसे पुराना है, तो अगर सबसे पुराना आप देखोगे तो एक नौ उन्नीस सौ पचास को गुरुग्राम का depot है। एक नौ उन्नीस सौ पचास को गुरुग्राम का depot है, वो सबसे पुराना depot है। गुड़गांव का जो depot है हमारा वो सबसे पुराना है, एक नौ उन्नीस सौ पचास को है। और उसके बाद में आता है हमारा नंबर सात नौ उन्नीस सौ पचास को अम्बाला का सबसे पुराना। अगर पहले और दूसरे नंबर पे इनमें से अगर हम निकालें तो पहले नंबर पे हमारा सबसे पुराना जो रोडवेज का depot है वो है गुरुग्राम का। कहाँ का है? गुरुग्राम का। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कहता है हरियाणा में कुल गांवों की संख्या कितनी है? तो कुल गांव है हमारे छः हज़ार आठ सौ इकतालीस। कितने हैं? छः हज़ार आठ सौ इकतालीस गांव हैं। और कई बार फिर अब वो ये पूछ लेता है कि सबसे ज़्यादा गांव किस ज़िले में है? तो सबसे ज़्यादा गांव कहाँ पे है? यमुनानगर में है। और छः सौ पचपन है इनकी संख्या। कितनी है इनकी संख्या? छः सौ पचपन। उसके बाद में सबसे कम गांव कहाँ है? रोहतक ज़िले में है। रोहतक ज़िले में सबसे थोड़े गांव हैं, 148 गांव हैं, 148। और कुल कितने हैं? 6841 है। और ये क्या है? ये 2011 की जो हमारी सेंसस थी उसके अनुसार है, जो जनगणना थी उसके अनुसार ये है। अगला है, हरियाणा में कुल ब्लॉक कितने हैं? तो हरियाणा में कुल ब्लॉक हैं 140, 140 ब्लॉक है। तो ये आंकड़ा हमने हरियाणा की वेबसाइट से लिया है। तो चलिए उसको और देख लेते हैं कि हरियाणा में जो डिवीज़न है वो कितने हैं? छः हैं। डिवीज़न कितने हैं? छः हैं। डिस्ट्रिक्ट बाईस और सब डिवीज़न इकहत्तर हैं। तहसील कितनी है? तिरानवे है। सब तहसील उनचास है। और ब्लॉक कितने हैं? एक सौ चालीस है। ये आंकड़ा हम देख रहे थे। और टाउन्स, कस्बे हैं जो वो कितने हैं? एक सौ चौवन है हरियाणा के अंदर। और गांव है छः हज़ार आठ सौ इकतालीस है, जो हमने अभी थोड़ी देर पहले ही देखे थे। इसके अलावा ये जियोग्राफिकल एरिया वगैरह है जो 2011 के अंदर geographical area under forest to total area, जो एरिया है हमारा यहाँ पे अंडर फॉरेस्ट, जंगल है जिसमें टोटल एरिया के वो कितना है? तीन दशमलव नौ पाँच है। कितना है? तीन दशमलव नौ पाँच है परसेंटेज में। इतने एरिया में हमारे यहाँ पे वन है। Net area sown to total area, जो टोटल एरिया है जिसमें बोया जाता है, शुद्ध बोया गया जो क्षेत्र है वो कितना है? अस्सी दशमलव पाँच आठ है। नेट इरिगेटेड एरिया जो बोया गया है उसमें से सिंचाई वाला एरिया कितना है? चौरासी पॉइंट चार प्रतिशत है। और यील्ड टू राइस, चावल कितने में होते हैं? इकतीस पॉइंट एक तीन प्रतिशत में। और वीट उनतालीस दशमलव आठ एक प्रतिशत में। और पॉपुलेशन है वो दो सौ तिरपन पॉइंट पाँच एक, दो सौ तिरपन पॉइंट पाँच एक है। और ये लाख है, दो सौ तिरपन लाख है, मतलब दो करोड़ तिरपन लाख है। और इसमें से जो अर्बन पॉपुलेशन है, शहरी है, वो है एक सौ पैंसठ दशमलव जीरो नौ है। और रूरल पॉपुलेशन वो है अट्ठासी दशमलव अट्ठासी दशमलव चार दो। Percentage of rural population census, जो रूरल पॉपुलेशन है वो कितनी है?
सॉरी रूरल में एक सौ पैंसठ दशमलव जीरो नौ था और अर्बन में अट्ठासी दशमलव चार दो था। और जो परसेंटेज ऑफ रूरल पॉपुलेशन है वो अट्ठासी दशमलव चार दो है और परसेंटेज ऑफ अर्बन पॉपुलेशन है वो sixty five point one percent है। In age group zero to six, ये चलो बात के डाटा है। एक बार आप इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, स्क्रीनशॉट लेके और इसको अच्छी तरह से एक या दो बार देख सकते हो। तो चलिए अगला देखते हैं। पहला आकाशवाणी केंद्र हरियाणा में कहाँ हुआ? तो ये रोहतक के अंदर हुआ था पहला। कब हुआ था? कब हुआ था? रोहतक में हुआ था आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर को। कुरुक्षेत्र में चौबीस जून उन्नीस सौ इक्यानवे को। हिसार में छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को। और तो छिहत्तर में पहला हुआ था, इक्यानवे में रोहतक में हुआ था, सॉरी कुरुक्षेत्र में हुआ था और निन्यानवे में हिसार में हुआ था। इसके बाद में हरियाणा में ज्ञात पुरास्थलों में राखी गढ़ी के बाद में दूसरा सबसे बड़ा पुरास्थल कौन सा है? दक्ष खेड़ा है। कौन सा है? दक्ष खेड़ा है। तो रोहतक में एक तहसील है महम। कौन सी तहसील है? महम तहसील है। और इस महम तहसील में आता है ये गांव फरमाना खास। कौन सा गांव है? फरमाना। फरमाना गांव आता है। उस गांव के पास में है ये खेड़ा, दक्ष खेड़ा, वहाँ पे मिला है। इसका कुल एरिया है बत्तीस हेक्टेयर। कितना है? बत्तीस हेक्टेयर। और इसके अंदर भी हड़प्पाकालीन है ये नगर। यहाँ पे भी सभी सड़कें हैं, चौड़ी सड़कें हैं, नब्बे के कोण पे मुड़ी हुई हैं। और इसके अलावा इसमें जो घर हैं उन सभी घरों का मुंह पूर्व दिशा में है। कहाँ है? पूर्व दिशा में उनका मुंह है घरों का अधिकतर का। और ये यहाँ पे कब्रें मिली हैं। क्या मिली हैं? कब्रें मिली हैं यहाँ पे। जैसे ये कब्रें हैं, ये मिट्टी के बर्तन जो आप देख रहे हो ये यहाँ पे मिले हैं। और बताते हैं ये जो नगर था दक्षखेड़ा, ये सरस्वती नदी के किनारे था। सरस्वती नदी के किनारे बताते हैं, या कुछ लोग इसे यमुना नदी के किनारे भी बताते हैं। कुछ जो इतिहासकार हैं वो इसे यमुना नदी के किनारे भी बताते हैं। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गए होंगे आपके। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हरियाणा के महेंद्रगढ़ ज़िले में कृषि की उन्नति के लिए कौन सी सिंचाई परियोजना चलाई जा रही है? तो यह है जे एल एन उत्पादक सिंचाई परियोजना। तो जे एल एन का मतलब है जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू।
उत, उत्थापक उत्थापक सिंचाई परियोजना। और ये जो योजना है ये नारनौल से आती है, नारनौल में से शुरू होती है और यहाँ पे लिफ्ट सिस्टम से सिंचाई की जाती है, लिफ्ट सिस्टम से, क्योंकि यहाँ पे पानी का जो बहाव है वो विपरीत ढाल में है। कैसे है? विपरीत ढाल में है। और महेंद्रगढ़ में एक नदी भी है जिसका नाम है दोहन नदी। कौन सी नदी है? दोहन नदी है, जो राजस्थान से महेंद्रगढ़ में घुसती है, राजस्थान से आती है। अगला प्रश्न है, हरियाणा में लाडली सुरक्षा, लाडली सामाजिक सुरक्षा भत्ता योजना कब लागू की गई? तो ये एक जनवरी 2006 को शुरू की गई थी और उस समय इसमें तीन सौ रुपये दिए जाते थे। तो ये कब देते हैं? पैंतालीस वर्ष के बाद, पैंतालीस वर्ष की आयु के बाद देते हैं। देते किसे हैं? जिसके सिर्फ लड़की हो, सिर्फ लड़की हो और कोई पुत्र पुत्र हो या गोद लिया भी ना हो, गोद भी ना हो, दत्तक पुत्र भी ना हो। तो उस समय इसमें शुरू में तीन सौ रुपये दिए दिए जाते थे और आजकल इसमें पच्चीस सौ रुपये पर मंथ दिए जाते हैं। पच्चीस सौ रुपये पर मंथ दिए जाते हैं लाडली सामाजिक सुरक्षा भत्ता योजना। एक लाडली योजना है और उसमें पाँच हज़ार रुपये का वो अलग है, जो दूसरी है लाडली योजना, लाडली योजना वो अलग है। उसमें पाँच हज़ार रुपये के किसान विकास पत्र, किसान विकास पत्र जारी किए जाते हैं, वो लाडली योजना है, वो दूसरी बेटी के नाम होती है। तो चलिए अगले देखते हैं। हरियाणा में हिसार में किस गणराज्य का अस्तित्व था? तो अगर गणराज्य का। किसका था? अगर गणराज्य का। जो अग्रोहा है, जहाँ पे अग्रोहा धाम है, तो ये अग्रोहा है, ये अगर गणराज्य का महाराजा अग्रसेन, महाराजा अग्रसेन का यहाँ पे राज्य था। पद्मनी, भूरा बादल, मोरध्वज, भक्त प्रहलाद, भक्त प्रहलाद, ये सब किसके सांग है?
या रचनाएं हैं, तो ये किसके हैं? पंडित शंकरलाल शुक्ल के। किसके हैं? पंडित शंकरलाल शुक्ल के। एक इनकी भक्तमाल भी है, एक इनकी भक्तमाल रचना भी है। तो ये इनकी रचनाएं हैं। तो अगला देखिए, हरियाणा प्रदेश की ज्ञात प्रथम भाषा कौन सी है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये है छांदस। कौन सी है? छांदस है। ये हरियाणा प्रदेश की प्राचीनतम प्रथम ज्ञात भाषा है। और ये जो ज्ञात भाषा है हमारी, आजकल जैसे हम हरियाणवी बोल रहे हैं, तो हरियाणा में प्राचीन काल में जो सबसे पहली भाषा थी वो कौन सी थी? छांदस थी। प्राकृत कोरवी हरियाणवी है, ये कोरवी से निकली हुई है। हरियाणवी किससे निकली है? कोरवी भाषा से निकली हुई है। तो ये जो छांदस भाषा थी इसमें 24 स्वर होते थे। कितने स्वर होते थे? 24 स्वर होते थे और 36 व्यंजन होते थे। अगला है, हरियाणा में हिंदी के बाद में द्वितीयक भाषा के रूप में किस भाषा को अपनाया गया है? तो पंजाबी को अपनाया गया है। किसको अपनाया गया है? पंजाबी को अपनाया गया है। अगला है, मूलतः हरियाणवी भाषा को किस मुख्य बोली का ही रूप माना जाता है? तो ये कोरवी का। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो हरियाणवी भाषा है वो कोरवी बोली का रूप माना जाता है। आगे है संत गरीबदास। संत गरीबदास का जन्म कहाँ हुआ था हरियाणा में? छुड़ानी में हुआ था। छुड़ानी गांव है रोहतक में, सॉरी झज्जर में। पहले रोहतक में होता था, आजकल झज्जर में है ये छुड़ानी। एक है सत्य सिद्धांत प्रकाश, इसकी रचना किसने की थी? तो संत नित्यानंद जी ने की थी। किसने की थी? संत नित्यानंद जी ने की थी। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम सूफी संत, सॉरी हरियाणा के, हरियाणा के प्रथम सूफी संत कौन थे? शेख मोहम्मद तुर्क। प्रथम सूफी संत कौन थे? शेख मोहम्मद तुर्क। अगला प्रश्न है, जैन काव्य धारा में हरियाणवी बोली का प्रयोग करने वाले प्रमुख साहित्यकार कौन थे? तो कवि श्रीधर। जैन काव्य धारा में हरियाणवी बोली का प्रयोग करने वाले प्रमुख साहित्यकार थे श्रीधर। अगला है, हरियाणा में साहित्य के विकास के लिए कितनी साहित्य अकादमी विकसित की गई है? पाँच। कितनी साहित्य अकादमी विकसित की गई है? पाँच। अगला प्रश्न है, हरियाणा सरकार द्वारा छः से अठारह वर्ष, मतलब छः साल का बच्चा पहली क्लास में आता है और उसके बाद में अठारह साल का प्लस टू तक में हो जाता है, के नेत्रहीन बच्चों के लिए मैट्रिक स्तर तक निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करने के लिए आवासीय विद्यालय राज्य के किस शहर में चलाया गया है? तो ये पानीपत में चलाया गया है। कहाँ चलाया गया है? पानीपत में चलाया गया है। ये देखिए, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग, राजकीय अंध विद्यालय Panipat, government institute for the blind ये है। और ये अगर आप देखोगे यहाँ पे इसकी, तो ये इनकी लाइब्रेरी है, ब्रेल लाइब्रेरी है, जहाँ पे इन दिव्यांगों को शिक्षा दी जाती है। और वेवर कॉलोनी है पानीपत में एक वेवर कॉलोनी, वहाँ पे इनका ये स्कूल है वेवर कॉलोनी पानीपत में। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। तो हरियाणा में ये एक अंध विश्वविद्यालय है, सॉरी अंध स्कूल है बच्चों के लिए, जहाँ पे पहली क्लास से लेकर दसवीं क्लास तक के बच्चों को पढ़ाया जाता है। और ग्यारहवीं और बारहवीं में पढ़ने वाले बच्चे जो कहीं और रह रहे हो, वो भी अगर यहाँ पे और कहीं पढ़ रहे हो तो वो भी यहाँ अगर यहाँ रहना चाहते हैं तो यहाँ पे फ्री के अंदर रह सकते हैं। और यहाँ पे रहना खाना पीना सब फ्री है इन बच्चों के लिए, दिव्यांगों के लिए। तो कहाँ है ये? पानीपत के अंदर है। उन्नीस सौ अट्ठावन में बना था, वेवर कॉलोनी है, वहाँ पे है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगती है तो लाइक व शेयर कर देना। और ये आपका चैनल है GS BY ISHWAR SIR, इसे सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको आगे भी ऐसे वीडियो मिलते रहें। धन्यवाद।